इस डील की तहत भारत इसराइल से हेरोन ड्रोन खरीदने जा रहा है जिसे देश की सीमा पर सुरक्षा व्यवस्था को मजबूती मिलेगी बताय जा रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के इसराइल दौरे के वाक्त दस हेरोन टीपी ड्रोन को लेकर एहम डील होगी आपको बता दें कि हैरोन टीपी ड्रोन हवा से जमीन पर मार करने वाला मिसायल से लेस विमान है और इसके तुलना अमेरिका के प्रिडेटर और रीपन ड्रोन से की जाती है साथी खुफिय जानकारी एकठा करने के साथ ही लगातार 30 घंटे तक उड़ान भरने में भी ये विमान सक्षम है इस ड्रोन की खासियत है कि ये एक टन वजन उठा कर 45,000 फीट की उचाई तक किसी भी मौसम में उड़ान भर सकता है इसके पूरी तरह से आटोमेटिक होने की वज़य से कंट्रोल रूम में ऑपरेटर द्वारा इसको नियंत्रित किया जा सकता है जिससे आतंकियों के ठिकानों को हवा से ही पहचान कर उन्हें निशाना बनाया जा सकता है इस ड्रोन के मिलने से भारत को पाकिस्तान और चीन से लगी सीमा पर निगरानी करने के लिए एक अचुक हथियार मिल जाएगा अब देखना ये होगा कि भारत की बढ़ती रक्षा थाकत को देखते हुए चीन और पाकिस्तान अपनी कर्टूत से बाज आते हैं या फिर यूहीं आतंकी वारदातों को अंजाम देंगे बिर रिपोर्ट एक्सपोस इंडिया झाल